क्या देख रहे हो? यही न कि आज यहां से बहुत तगड़ी वाली मॉटिवेशन मिलने वाला है लेकिन क्या करोगे मॉटिवेशन लेकर? बार बार मेरे मॉटिवेशन वीडियो देख कर अगर अभी भी तुम्हारी जिन्दगी नहीं सुद्री है तो बेकार है बेकार है इस वीडियो को भी देखना मैं तो कहता हूँ कि इसकीप कर दो मेरे इस वीडियो को मत देखो आखिर देख कर तुम क्या ही उखाड लोगे? बेवजा के दो-चार मिनट अपना बरबात करके ही जाओगे क्योंकि मॉटिवेशनल वीडियो देखने के बाबजुद भी तुम अभी भी कुछ नहीं कर रहे हो अभी भी केवल सोसल मीडिया पर वीडियो देखकर अपने समय को वैतित कर रहे हो अर्धार बरबात कर रहे हो तुम्हें पता है कि जो वीडियो तुम देख रहे हो उस वीडियो को बनाने के पीछे मेरी कितनी उरजा सकती और समय लगा है मैं मॉटिवेशनल वीडियो क्यों बनाता हूँ इसलिए ना कि हमारे देश के युवा पीडियो मेरे वीडियो से मॉटिवेशन लेकर अपने जीवन को सार्थक बनाए अपने माता पिता के सर को फक्र से उचा करने का मौका दे लेकिन कहां? कहां मेरी कोशिस मेरी महनत काम्याब हो रही है तुम लोग बेवजह के वीडियो देखकर अपना समय सोसल मीडिया पर बरबात कर रहे हो और मैं उम्मीद लगाए बैठा हूँ कि मेरा युवा पीडियो मेरे वीडियो देखकर मॉटिवेट हो रहे है इंस्पायर हो रहे है अपने जीवन में कुछ करने को, कुछ नया कर गुजरने को, कुछ ऐसा करने को कि पुरे संसार में अपना और अपने माता पिता और अपने देश का नाम गरवानवीत कर सके पर मैं गलत हूँ मैं गलत सोच रहा हूँ मेरी उम्मीद तुम लोगों की सोच की तरहा खोकली है और खोकली केवल इसलिए क्योंकि तुम लोग अभी भी सही रास्ते पर नहीं आ रहे हो आखिर क्या चाहते हो क्या करना चाहते हो अपने जीवन में कम से कम यह भी तो सोचो आज तुम्हारा उम्र है आज तुम युवा हो कुछ कर सकते हो कुछ बहतर कर सकते हो अपने जीवन में अपने परिवार के लिए अपने लिए अपने देश के लिए लेकिन फिर भी बेवजा सब कुछ जानते हुए भी समय को केवल बरबात कर रहे हो दोस्तो अभी भी वक्त है समय की कदर करना सीख जाओ अभी भी वक्त है एक तगड़ी लक्ष बनाओ और उस लक्ष को हासिल करने के लिए जी जान से मेहनत करने में लग जाओ मैं सच कहता हूँ वह दिन दूर नहीं जब तुम खुद मेरे इस वीडियो में आकर कहोगे कि आपने सच कहा था मेरे अंदर वह जजबा था मैंने पहचानने में देर कर दिया दोस्तो आपका दिल संकल्प आपके अंदर की इक्षा सक्ति लक्ष को प्राफ्ट करने के लिए होना अतिनता वस्च्च है तभी आप अपने जीवन में एक काम्याब इंसान बन पाओगे दोस्तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे आज का मैंनत इस वीडियो को बनाने में लगाई गई उर्जा सक्ति वेर्थ नहीं जाने दो वो कहते हैं ना जहां संगर्ष नहीं वहां सक्ति नहीं जिन्दगी जीना आसान नहीं होता बिना संगर्ष के कोई महान नहीं होता जब तक ना पड़े हतावडे की चोट पत्थर भी भगवान नहीं होता धन्यवाद